हमारा ये अपडेट हमारे बाकी सभी अपडेट से थोड़ा फर्क रहेगा। आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ तीन बारे में। एक तो ये कि peepal farm के हमारे आज तक के सफ़र में हमारी सबसे बड़ी क्या learning रही। दूसरा ये कि आज हम अपने किस पड़ाव पे हैं और तीसरा कि आने वाले कुछ सालों में हमारा क्या प्लान है। 2014 दिसंबर में जब हमने peepal farm की शुरुआत करी तो सबसे पहले हमने ये दीवार खड़ी करी कि भाई सारी दुनिया में जो मर्जी चले इस बाउंड्री वॉल के अंदर हम घायल जानवरों का इलाज करेंगे और उनकी आवाज़ बन के उन तक पहुंचेंगे जो फिलहाल जानवरों के प्रति संवेदनशील नहीं है। अब ये काम बड़ा ही मुश्किल है क्योंकि ना तो उन जानवरों की कमी है जो घायल हैं और ना ही उन लोगों की जो फिलहाल जानवरों के प्रति संवेदनशील नहीं है। हमारी ये मुश्किल तब आसान हुई जब हमें ये समझ में आ गया कि भाई ऐसा नहीं है कि हमें अपने जीते जी सभी लोगों को जगा देना है, हमें बस एक पहल करनी है, उसके बाद खुद ब खुद लोग हमसे जुड़ते जाएंगे, औरों को जोड़ते जाएंगे, जगाते जाएंगे। तो आज peepal farm उस पड़ाव पे है जहां हमारे साथ एक मिलियन यानी कि दस लाख लोग जुड़ चुके हैं। इन दस लाख में से एक लाख लोग तो ऐसे हैं जो हमारा हर वीडियो अंत तक देखते हैं और इसमें दस हज़ार से ऊपर वो लोग हैं जो हमारे साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े हुए हैं और वो हमारा जो वीडियो है अपने व्हाट्सएप नेटवर्क पे फॉरवर्ड करके और लोगों को जगाने में हमारी मदद करते हैं। देखिए, हमें किसी से पैसे नहीं चाहिए, हमें किसी को कन्वर्ट नहीं करना। हमारा मुद्दा सिर्फ ये है कि हम लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाएं ताकि वो ये सोच समझकर फैसले लें कि जो भी वो करने जा रहे हैं उससे उन पे खुद पे और औरों पे क्या प्रभाव पड़ता है। खैर, मेरे पीछे इस समय कंस्ट्रक्शन चल रही है। हम चार और मड बंगलोज बना रहे हैं क्योंकि हमारी टीम बढ़ती जा रही है, जिससे ना सिर्फ जो हम काम कर रहे हैं उसको और बेहतर ढंग से कर पा रहे हैं, बल्कि हम और एक्सपैंड कर पा रहे हैं। अब हमारा मुद्दा है कि हमें भारतवर्ष में जो और एनिमल रेस्क्यूअर्स हैं उनको अपने प्लेटफॉर्म पे लाना है, उनको सपोर्ट करना है ताकि वो भी अपना काम अच्छे से कर पाएं। इसके अलावा हम चाहते हैं कि जो हमारे गांव में बच्चे हैं उनके लिए एक स्ट्रॉन्ग एजुकेशन प्रोग्राम हो, जिससे ना सिर्फ उनके पास एक स्कूल का ठप्पा, कॉलेज की डिग्री हो, बल्कि वो जिम्मेदार और बेहतर नागरिक बन सकें और उनके पास ऐसे स्किल्स हो जिससे उनको रोजगार मिल सके। और इसके अलावा हम गांव में और रोजगार जनरेट करें। जिन लोगों ने घर में गाय बैल रखे हुए हैं, ताकि वो बूढ़ी गाय भी रखें और वो बूढ़े बैल भी रखें, हम उनसे गोबर अच्छे भाव पे खरीद लेंगे। इसी गोबर की हम खाद बना के फिर उनको वापस बेचेंगे, ताकि यूरिया की बजाय वो इस खाद का प्रयोग करते हुए जैविक गेहूं उगाएं। फिर गांव में ही और लोगों को रोजगार देके हम इस गेहूं से ब्रेड बना के महानगरों में बेच सकते हैं। इसके अलावा हमने कुछ ग्रीन हाउसेस लगाए हैं। इसमें हम एरोमेटिक हर्ब्स, जो खुशबूदार पौधे होते हैं, वो उगाएंगे, उनको सुखा के हम बेचेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पे मिर्ची भी लगाएंगे, क्योंकि हम गन्ना भी उगा रहे हैं जिसका हम सिरका बना रहे हैं, और इसी गन्ने के सिरके, मिर्ची और हिमाचल के ही पहाड़ी नमक की हम एक हॉट सॉस भी तैयार करके बेचना चाहते हैं।
तो खैर, हम चाहे ग्रीन हाउस लगाएं जिसमें हम बहुत से प्लास्टिक का प्रयोग कर रहे हैं, बहुत सी लोहे की पाइपों का प्रयोग कर रहे हैं, चाहे हम मड हाउस बनाएं जिसकी पलंथ के पत्थर तो आखिरकार हम सीमेंट से ही लगा रहे हैं, हम संसाधनों का प्रयोग तो कर ही रहे हैं। एक तरफ हम सफरिंग फुटप्रिंट की बात करते हैं तो सफरिंग फुटप्रिंट को जानते समझते हम क्यों ऐसा कर रहे हैं? देखिए, बात यह आ जाती है कि आप कुछ भी क्यों करते हैं, क्या वो आप अपनी जेब भरने के लिए कर रहे हैं या किसी भूखे का पेट भरने के लिए कर रहे हैं। और मैं तो कहूँगा कि सबको ये सोचना चाहिए कि भाई हाँ, हम जीना तो नहीं छोड़ सकते, पर क्या हम इस तरह जी रहे हैं कि हम दूसरों को कम से कम नुकसान पहुंचाएं, और क्या हम इस तरह जी रहे हैं कि हम दूसरों की ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें।